रायपुर के पंडित ईश्वरीचरण शुक्ल वॉर्ड भाजपा पार्षद kuwarrajyatsinghdhurw ने पार्षद के कार्य, अमृत मिशन, आवास, बेरोजगारी, सड़क निर्माण, खेल, केंद्र सरकार की उपलब्धि के बारे में poorab times को अपने विचार बताए।
जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।
सर आपका परिचय।
मेरा नाम kuwarrajyatsinghdhurw है। मैं वार्ड क्रमांक 22 पंडित ईश्वरी चरण शुक्ल वार्ड में पार्षद हूँ।
सर ऐसा लग रहा है सर फिर से राजेश मूणत जी को टिकट का टिकट मिला है और फिर से पार्टी ने भरोसा जताया है, और क्या है वहाँ उनकी कार्यकर्ता में कुछ बताएंगे आप?
पहले तो पूरे पश्चिम विधानसभा क्षेत्र के समस्त कार्यकर्ता परि-, परिवार को मैं बधाई, उनकी ओर से मैं बधाई देना चाहता हूँ। छत्तीसगढ़ शासन ने पुनः छत्तीसगढ़ के जो संगठन, आ, के जो है उनके ऊपर विश्वास जताया। आदरणीय राजेश मूणत जी को पुनः चौथी बार पश्चिम विधानसभा क्रमांक 49 में भाजपा का अधिकृत प्रत्याशी बनाया और जिस, उनके हमें विश्वास था, आश्वस्त थे कि उन्हें ही टिकट मिलेगा, क्योंकि पूर्व में उनके द्वारा जो 3 कार्यकालों में जो उन्होंने पश्चिम विधानसभा, न केवल पश्चिम विधानसभा बल्कि छत्तीसगढ़ के पूरे शहरों में जो लोक निर्माण विभाग के माध्यम से, आ, सड़कों का निर्माण, चाहे वो भवनों का निर्माण हो, चाहे वो अंडरब्रिज का निर्माण हो, चाहे वो बहुत सारे जो है क्योंकि हॉकी का जो इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम हो, ऑडिटोरियम हो, ख़ास तौर पे पश्चिम विधानसभा एक ऐसा क्षेत्र रहा है जो आदरणीय राजेश मूणत जी अपने कार्यकाल, कार्यकाल में पूरे पश्चिम विधानसभा का बहुत ही अच्छे तरीके से उन्नयन। आज हम देखते हैं जनता ने अपने आंखों से देखा है, प्रत्यक्ष गवाह रहा है और प्रत्यक्ष को प्रमाण क्या है। पश्चिम विधानसभा के हर कार्यकर्ताओं का उनके ऊपर पूर्ण विश्वास है और लगातार जनता की यही मांग आ रही थी, क्योंकि कांग्रेस नीत, छत्तीसगढ़ की कांग्रेस नीत सरकार ने जिस तरीके से पश्चिम विधानसभा में जिस, आम, विकास उपाध्याय जी को विधायक बनाने के बाद जो उन, उन्होंने उनके ऊपर जो जनता ने अपेक्षाएं की थी वो पूर्ण रूप से वो, वो असफल रहे, चाहे वो रोड का हो, चाहे वो नाली का हो, चाहे पेयजल की समस्या हो, चाहे महिला सशक्तिकरण से हो, चाहे सामुदायिक भवन हो, चाहे रोड है, जनता खुद स्वयं गवाह है और प्रत्यक्ष है।
सर अभी चुनावी माहौल में चल रहे हैं, अभी तो जगह जगह कैंपिंग भी चालू हो गया है तो क्या, जैसे कि भारतीय जनता पार्टी के जो उम्मीदवार है राजेश मूणत जी और उनके जो कार्यकर्ता है, किस प्रकार और किस एजेंडे को लेकर भारत जनता के साथ जाएंगे?
जी। हम्म। हम्म।
हम एजेंडा तो क्लियर है। आदरणीय राजेश मूणत जी का जो विजन है पश्चिम विधानसभा के प्रति वो एकदम क्लियर है। सबका साथ सबका विकास जो हमारा जो मूल उद्देश्य है, मूलभूत सुविधा उनकी प्राथमिकताएं हैं, बिजली पानी सफाई उनकी प्राथमिकता है। दूसरी बात, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जैसे उनका जो छूटा हुआ जो कार्य है, जो उन्होंने सपना आ, की थी, ख़ास तौर पे ना रोड की जो है, जो चहुमुखी विकास जो है, अगर हमारा जो रोड है वो गांव का गली का मेन रोड से मेन स्ट्रीम रोड से जोड़ना उनका प्राथमिकता है। वो पश्चिम विधानसभा की कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको प्राथमिकता के हिसाब से ख़ास तौर पे पहुंच मार्ग है। दूसरी बात, अभी प्रधानमंत्री जी की मिशन जो है अमृत जल मिशन योजना, घर हर घर जल हो, नल हो, कल हो, जल है तो कल है। तो उनका जो आ, पानी का जो है ना अमृत मिशन, जो पश्चिम विधानसभा में आ, जिन लोगों ने प्रधानमंत्री जी का तो स्पष्ट आदेश था कि रायपुर शहर के प्रत्येक वार्डों में करें, पर बहुत सारे वार्डों में अमृत मिशन का कार्य नहीं हुआ है। और जैसे कि हमारे भारतीय जनता पार्टी में एक हमने एक क्लियर बात है कि वो जनता के हित में काम करेगी, खासतौर पे आवास योजना। आपने देखा होगा लगभग 16 लाख उन गरीबों के छत पर छत होना चाहिए। आदरणीय राजेश मूणत जी अपने इस कार्यकाल में वो निश्चित रूप से आवास जैसे विषय को गंभीर है और ख़ास तौर पे जिस तरीके से आम जनता को सब्ज बाग दिखाया जाए, केंद्र सरकार का जो पैसा है वो राज्य सरकार में आ चुकी है आवास योजना के लिए, लेकिन बहुत बड़ी तकलीफ की बात है जिस निष्क्रियता के साथ यह सरकार आवास योजना का जिस तरीके से क्रियान्वयन किया जाना चाहिए वो कहीं भी कहीं ना कहीं वो विफल रहा है। आज बहुत सारे पश्चिम विधानसभा के हितग्राहियों को आवास नहीं मिला है, वो प्रतीक्षारत है कि हम आए करके। और हमारा एक स्टैंड है छत्तीसगढ़ प्रदेश का, अगर हमारी सरकार आती है तो 100 दिन के अंदर पहले हमारा एक मैनिफेस्टो रहता है, सभी गरीबों के आवास में जो है, गरीबों को जो आवास का जो योजना है वो ज़रूर मिलेगी और प्रधानमंत्री की जल मिशन है वो ज़रूर मिलेगी और लाइट की व्यवस्था है। चूँकि मूलभूत सुविधाएं से संबंधित राजेश मूणत जी का एक फंडा रहता है कि मूलभूत सुविधा ही सबसे बड़ा है, बाकी आप ही उनके कार्यकाल में बहुत सारी एक योजना है वो चलेगी, उनके रुके हुए कार्य वो आगे बढ़ेंगे। और ख़ास तौर पे जो पश्चिम विधानसभा में ये जो साइंस कॉलेज में जो चौपाटी जो बनाया हुआ है, हमारी जो सरकार आएगी ये चौपाटी को जो हटाएंगे, चौपाटी किसी भी कीमत में हम वहाँ से हटा के, चूँकि वो शैक्षणिक परिसर है, व्यावसायिक नहीं रहा है, जिन भूमि को उसने कहा है, अभी भी एक बहुत बड़ा मसला है कि वो जो साइंस कॉलेज की जो चौपाटी है वो डाइवर्टेड नहीं हुआ है, अभी भी वो।
वो शैक्षणिक परिसर है। हमको पता है राजकुमार कॉलेज से साइंस कॉलेज तक का वो नो वेंडिंग जोन है, वहाँ पे उन सड़कों पे व्यवसायीकरण नहीं किया जा सकता। फिर भी ये भारत सरकार जो है अपनी हठधर्मिता से उस साइंस कॉलेज की जो परिसर है, एकमात्र जो साइंस कॉलेज का खिलाड़ियों के लिए यहाँ के जो प्रोत्साहित खिलाड़ी वहाँ पे खेलते कूदते आते हैं। और देखिए, Bharatiya Janata party cadre based party है। भारतीय जनता पार्टी अपने प्रत्याशी, हम प्रत्याशी को जितनी तवज्जो नहीं देते उतनी भारतीय जनता पार्टी हम कमल हमारा एक छाप है, हमारा हमारा प्रत्याशी वही रहता है। प्रत्याशी का हम लोग एक एक चयन के लिए हम अपेक्षा करते हैं कि इन प्रत्याशी के मेरा, चूँकि हम कमल फूल को आगे बढ़ाते हैं और भारतीय जनता पार्टी इस बार पश्चिम विधानसभा में और छत्तीसगढ़ प्रदेश में कमल की हमारा प्रत्याशी ही कमल है और हम भारतीय जनता पार्टी के समग्र भाजपा परिवार कमल की सरकार और कमल का इस विधानसभा में हम फूल खिलाएंगे। और हम चाह रहे हैं कि दिवाली में कमल में माता लक्ष्मी का विराजमान होता है और हमको निश्चित रूप से इस इस क्षेत्र में कमल खिलाएंगे। भारतीय जनता पार्टी ने कमर कस ली है और चूँकि हमारा प्रत्याशी भी हमारा परिवार का है और उसमें सोने पे सुहागा है, निश्चित रूप से पश्चिम विधानसभा में इस बार भारतीय जनता पार्टी का कमल खिलेगा।
चलो, पाँच साल और पंद्रह साल में विकास में क्या अंतर दिखता है, कुछ बता पाएंगे सर आप?
आदरणीय, ये जो छत्तीसगढ़ शासन ने जिस तरीके से अपने घोषणा पत्र में पूरी तरीके से जनता को मोह जाल में और भटकाने का एक प्रयास रहा है, जितनी भी घोषणा है छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ प्रदेश में छत्तीस घोषणाएं की है, वो पूर्णतः ही धरातल पे नहीं उतर पाई है। आप देख रहे हैं कि रायपुर शहर लगातार अपराधगढ़, लगातार महिलाओं के प्रति अत्याचार और बहुत सारे जो सट्टा है, गांजा है, चरस है, अफीम है, छत्तीसगढ़ प्रदेश में जिस तरीके से लगातार आपराधिक घटना हो रही है, आपसे छुपा नहीं है। यहाँ की जनता, छत्तीसगढ़ की जनता बहुत भोली भाली है और यह शांति वातावरण प्राथमिकता के साथ करते हैं कि प्रदेश में कम से कम हमारी जो बहनें हैं शाम को, रात को अपने घर में सुनिश्चित रूप से उनकी जो घर वापसी हो वो सुनिश्चित हो। पर हमें ऐसा महसूस हो रहा है, हम ये प्रत्यक्ष है, जनता को प्रत्यक्ष है, प्रत्यक्ष को किसी गवाह की आवश्यकता नहीं होती है। आज प्रदेश में पूर्ण पूर्ण रूप से दहशत और भय का वातावरण निर्मित हो गया है और यही छत्तीसगढ़ सरकार की, जो किसी भी सरकार की प्रथम दायित्व यही रहती है कि प्रदेश में शांति व्यवस्था बिल्कुल अपराध शून्य हो, यहाँ की महिलाएं सुरक्षित हों, यहाँ के युवाओं को रोजगार मिले, किसानों किसानों को सुखी और समृद्धि के लिए प्रोत्साहित करना हो, उन्हें सही समय में खाद मिले, सही समय में पानी मिले, सही समय में बिजली हो, इसका उपाय करना चाहिए। आज का, आज हम देख रहे हैं जिस तरीके से छत्तीसगढ़ के प्रदेश के मुखिया भूपेश बघेल अपने पोस्टरों में जिस तरीके से 40 लाख 50 लोगों को 50 लाख लोगों को गरीबी से मुक्त कर दिए हैं बोलते हैं। मैं बोलता हूँ गरीब को मुक्त, यहाँ से गरीब को भगा दिए। अभी तक ये विषय नहीं हुए, लगातार गरीबों की संख्या, गरीबी बढ़ रही है इस क्षेत्र में। आप देखते हो कोरोना काल में छत्तीसगढ़ के प्रदेश की जनता जम्मू कश्मीर से लेके भारत के विभिन्न प्रांतों में यहाँ छत्तीसगढ़ के लोग प्रवास किए गए हैं, तो हम कैसे कह सकते हैं कि हम 40 लाख लोगों को, 50 लाख लोगों को गरीबी रेखा से हम ऊपर उठा चुके हैं। ये भी एक प्रत्यक्ष है, बहुत बड़ा यक्ष प्रश्न है। अगर ये ऐसी स्थिति है तो यहाँ की जनता जम्मू कश्मीर से लेके पूर्वोत्तर राज्यों में, पश्चिम में, दक्षिण राज्यों में लगातार यहाँ के लोग प्रवास कर रहे हैं। आप कोरोना काल में आप देख सकते हैं, अगर ऐसा नहीं, अगर अगर लोग खुश हैं, खुशहाली हैं, तो छत्तीसगढ़ के इस शांत वातावरण में अपने आप को यहाँ पे रोजगार करके यही जीवन यापन करना चाहिए था। आप देख रहे हैं, चाहे वो बिजली के नाम पे आप लगातार यहाँ पे क्राइसिस चल रही है, बिजली का आपूर्ति नहीं हो पा रही है, यहाँ के युवाओं को बेरोजगारी भत्ता देंगे बोल रहे हैं। यहाँ पे मुश्किल से मेरे वार्ड में 40 या 50 बेरोजगार भत्ता है, जबकि मेरे यहाँ इस वार्ड में गरीब तबके के लोग रहते हैं, 75% गरीब जनता रहती है यहाँ पे, और ख़ास तौर पे युवाओं की जो फौज है, इस तरीके से इस सरकार से चाह रहे थे कि हमें रोज़गार मिलेगा, हमें व्यापार उद्योग में कहीं भी रोज़गार मिलेगा। और यहाँ पे आदरणीय मोदी जी का जो स्टार्टअप है यहाँ भी, भी लागू हुआ है, पर यह सरकार जो है दलगत राजनीति से ऊपर उठ के काम नहीं करी। चाहते उनको तो कौशल उन्नयन के ज़रिए उनकी जो है प्रतिभाशाली लोगों को ट्रेनिंग दिला के उनको रोज़गार दे सकती थी, पर उनकी में भी सफ-, असफल रहे हैं। बेरोजगार बहुत ही निराश है। उन्हें ये नहीं बताया गया था कि बेरोजगार भत्ता में 2 साल का, आ, बेरोजगार का, आ, रो-, ने, रोजगार कार्यालय से पंजीयन की आवश्यकता है या क्या है, या क्या, किस लोग जो है ना लग, उनके जो इससे घोषणा पत्र, घोषणा से कि बेरोजगारी हर युवाओं को मिलेगा करके, तो ये भी वो असफल रहा है। उनकी बहुत सारी योजनाएं असफल रही है।
सर जैसे कि अभी आ, कुछ नए मतदाता भी सूची में जुड़ जाते हैं, हर पाँच साल नए मतदाता भी आते हैं, तो पहली बार उनको मौका मिलता है। उन नए मतदाता नए मतदाता लोगों को, हमारे युवा लोगों को और हमारे युवती लोगों को पहला चांस है नए मतदान सूची में नाम जोड़ने का, नए मतदा मतगणना में करने का पहला मौका है। तो उस मतगणना मतदाता वालों को क्या बोलना चाहेंगे युवक युवती लोगों को?
पहले तो उन सभी नौ मतदाताओं को, भावी राष्ट्र निर्माताओं को मेरी ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं। मैं एक पार्षद और एक मैं एक जनता, छत्तीसगढ़ की जनता के नाते मैं यही कहूँगा कि आप अपना प्रथम वोट भारतीय जनता पार्टी कमल छाप को दें। केंद्र में और राज्य में डबल इंजन की सरकार में अपनी योगदान दें। जिस तरीके से केंद्र सरकार नित्य नए कार्य के माध्यम से न केवल भारत में अपितु वैश्विक रूप से जिस तरह से आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी का जो कार्य है अपने आप में अभूतपूर्व है, उसी तरीके से हमको पूर्ण रूप से विश्वास है कि हमारे नए मतदाता भारतीय जनता पार्टी और कमल छाप पे इस बार मोहर लगाएंगे और सर्वांगीण छत्तीसगढ़ के सर्वांगीण विकास के लिए वो ज़रूर हम मैं उनसे आग्रह करता हूं कि वो अपना पहला मतदान और पहला वोट भारतीय जनता पार्टी और कमल छाप पे देंगे।